नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ई मैक्स पाठशाला में। आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे व्यंजन, जिसे इंग्लिश में कॉन्सोनेंट कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे व्यंजन की परिभाषा तथा इसके वर्णों की संख्या, और साथ ही साथ हम लोग यह भी जानेंगे कि व्यंजन का वर्गीकरण किस किस आधार पर किस किस तरह से किया गया है, किस किस वर्ण को किस किस वर्ग में रखा गया है वो भी जानेंगे साथ ही साथ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं व्यंजन की परिभाषा। इससे पहले मैं बोलना चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उसे भी एक बार देख लें, क्योंकि उसमें हम लोगों ने पढ़ा है स्वरों के बारे में, स्वर के बारे में विस्तार पूर्वक उसमें बताया गया है। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ एक बार वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इससे मुझे पता चलेगा कि आप रुचिपूर्वक इस वीडियो को देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं व्यंजन के बारे में। व्यंजन की परिभाषा जैसे कि हम जान सकते हैं कि जिन ध्वनियों के उच्चारण के में प्राणवायु या फिर बोल सकते हैं मुख से निकलने या फेफड़ा से निकलने वाला वायु जब मुख के अलग अलग भागों से टकरा कर निकलती है तो उन्हें व्यंजन कहते हैं। या फिर हम उसे इस तरह से भी कह सकते हैं कि उच्चारण स्वरों की सहायता से, जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उसे व्यंजन कहते हैं। या फिर इस तरह से भी कह सकते हैं कि यह स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण को व्यंजन वर्ण कहते हैं। अगर हम सबको देखा जाए तो इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आ रहा है क्या? स्वर की सहायता। स्वर क्या है? स्वर स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्ण है, जैसे अ, आ। तो हम जानेंगे इसमें कि किस तरह से स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। मान लीजिए हम लोग क बोलते हैं, क्या बोलते हैं? क। तो क में क्या मिला हुआ है? क जोड़ अ, ये दोनों मिलकर क्या बनता है? क। और ये हमारा क्या है? स्वर है। क्या है? स्वर है। तो इसके सहायता से जिस वर्ण मतलब व्यंजन वर्ण जो अ की सहायता मतलब स्वर की सहायता से बोले जा रहे हैं क, तो वो क्या हो गया? व्यंजन वर्ण हो गया। इसी तरह हम देख सकते हैं ख मतलब आधा ख, अरहित ख और अ, दोनों मिलकर क्या बनता है? ख बनता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि स्वर के बिना हम व्यंजन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। स्वर से अलग होकर व्यंजन की कल्पना नहीं हो सकता है, नहीं कर सकते हैं। तो चलिए आगे हम लोग जानेंगे स्वर, सॉरी व्यंजन। व्यंजन में हम लोग जानेंगे, क्या जानेंगे कि व्यंजन को किस किस तरह से लिखा गया है और हमारा क्या क्या व्यंजन है। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, तालव्य श, मूर्धन्य स, दंत स, ह, इक्ष, त्र, ज्ञ और स्र। ये देखिए आप यहाँ पर मैंने क, क के नीचे हलंत लगाया है, मतलब यह व्यंजन है बिना स्वर का। अगर मैं ये हटा दूं तो ये क्या हो जाएगा? स्वर के साथ व्यंजन हो जाएगा, पूर्ण रूप से व्यंजन, मतलब यह कि स्वर रहित व्यंजन है। अगर आप बोल के देखिए एक बार क, तो क के साथ क्या आ रहा है? अ। ख, ख के साथ क्या आ रहा है? अ, मतलब स्वर के साथ ही ये बोले जा रहे हैं। ठीक है, तो हम एक बार जान लें कि ये क्या है। ये इसका नाम है, इस वर्ग का, इस ग्रुप का नाम है। जैसे आपके क्लास में मॉनिटर होता है ना, जो बहुत तेज रहता है, उसे मॉनिटर बनाया जाता है, उसके नाम सभी कोई जानते हैं। इसी तरह इस ग्रुप का, इस क्लास का, इस वर्ग का नाम जो है वो पहला अक्षर से लिया गया है। जैसे क, तो क वर्ग हम लोग बोलते हैं ना, five, six, seven, class seven, class eight, class nine, हाँ, तो उसी तरह से है। क जो कि सबसे पहले आ रहा है, इसलिए क वर्ग। च सबसे पहला है वर्ण व्यंजन का, इस ग्रुप का, इस लाइन का, इसलिए च वर्ग। ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। हमें मैं हम लोग का क्लियर हो गया कि ये कैसे वर्ग लिया गया, किस तरह से लिया गया है। इस लाइन का, इसके ग्रुप का सबसे पहला जो वर्ण आया है उसे उस वर्ग का नाम से पुकारा जाता है। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। ये तो हम लोग का जान गए। अब हम लोग आगे चलते हैं कि ये वर्णों की संख्या, ठीक है। तो हम लोग का देखिए क, ख, ग, घ, अंग कितना हुआ? पाँच।
तो क वर्ग में पाँच है। इसे, इसी तरह से देखा जाए तो च वर्ग में भी पाँच है, ट वर्ग में भी पाँच, त वर्ग में भी पाँच और प वर्ग में भी पाँच है। यहाँ देखेंगे हम लोग एक अंतस्थ। अंतस्थ य, र, ल, व कितना है? चार है। ऊष्म श, स स, ह कितना है? चार है। अक्ष, त्र, ज्ञ और स्र ये भी कितना है? चार है। और एक आता है अन्य या उत्क्षिप्त वर्ण, जो कि व्यंजन का ही वर्ण है, ड और ढ, ये कितने हैं? दो है। ठीक है, ये तो हमारे हो गए वर्णों की संख्या। इसमें से हम लोग जानते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक, मतलब five one two three four five, five into five, five into five equal to twenty five. ये ट्वेंटी फाइव वर्ण जो है वो स्पर्श व्यंजन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? स्पर्श व्यंजन। ठीक है, और आगे का ये सारे व्यंजन को हम लोग अलग-अलग करके परिभाषित करके जानेंगे, परंतु अभी हम यहाँ पर वर्णों की संख्या देख रहे हैं। तो यहाँ पच्चीस वर्णों की ये संख्या हो गई। हम लोग जानते क्या है कि परंपरागत रूप से, परंपरागत रूप से अगर लिखा जाए तो वर्णों की संख्या होती है तैंतीस। और अगर इसमें, ठीक है, अगर इसमें अगर पूछा जाए कि परंपरागत रूप से वर्णों की संख्या कितनी होती है तो तैंतीस। अगर अन्य देखा जाए कि इसमें अगर हम संयुक्त भी मिलाते हैं, संयुक्त को भी मिलाते हैं और इसके साथ साथ हम प्लस क्या करते हैं, उत्क्षिप्त को, अन्य को भी मिलाते हैं, अन्य को भी मिलाते हैं, तो अन्य व्यंजन दोनों को मिलाने के पर कितना हो जाएगा मेरा? थर्टी नाइन वर्णों की संख्या। मतलब ये टोटल को देखा जाए तो कितना हो जाएगा? थर्टी नाइन। अगर पूछा जाए कि पूरा का पूरा वर्णमाला में, सॉरी व्यंजन में वर्णों की संख्या कितनी है तो कितना है? थर्टी नाइन, मतलब उनचालीस। अगर पूछा जाए कि परंपरागत रूप से व्यंजन में वर्णों की संख्या कितनी है तो कितना है? तैंतीस। तो चलिए हम लोग एक बार ये भी जान लें कि हम लोग ये तो जाने कि ये स्पर्श व्यंजन यहाँ से क से लेकर क वर्ग क से लेकर म तक हमारा क्या है? स्पर्श व्यंजन है। उसके बाद क्या है? अंतस्थ व्यंजन आता है, ऊष्म आता है, संयुक्त आता है और अन्य आता है। इस तरह से देखा जाए तो व्यंजन के वर्णमाला, वर्ण में कितने, व्यंजन के वर्णों को कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में बांटा गया है। व्यंजन के वर्णों को पांच भागों में बांटा गया है। अब हम लोग हर भाग को अलग-अलग छोटा सा जानेंगे कि किस तरह से किसको किस तरह से और क्या उसकी मूल रूप है, जिसके कारण उसे अलग अलग भागों में बांटा गया है। स्पर्श व्यंजन। स्पर्श मतलब क्या होता है कि छूना। स्पर्श का अर्थ होता है छूना। ये कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ स्थानों के स्पर्श से बोले जाते हैं। ये जो ये जो मैं बता रही हूँ स्पर्श व्यंजन, उसका उच्चारण में कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ मतलब क्या, ओष्ठ मतलब होंठ के स्थान को छूता है, उसे क्या कहेंगे? स्पर्श व्यंजन। इसे वर्गीय व्यंजन भी कहा जाता है। कहीं कहीं वर्गीय व्यंजन के नाम से भी यह प्रश्न पूछा जाता है, तो इसे ध्यान रखेंगे कि स्पर्श व्यंजन को ही वर्गीय व्यंजन कहा जाता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि इसके उच्चारण के समय जीभ जो है मुख के अलग-अलग स्थानों को छूता है, स्पर्श करता है, जिस कारण से इसे क्या कहा जाता है? स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक वर्ग में पांच-पांच व्यंजन है। हर वर्ग अपने वर्ग के पहले वर्ग के नाम से जाना जाता है, जैसे कि हम लोग पढ़ चुके हैं। अब हम लोग जानते हैं, जैसे कि हम लोग जाने कंठ, कंठ, कंठ से अगर जानेंगे तो कंठ में क ख जो है, क ख ग घ और अंग, ये जब हम लोग बोलते हैं तो हमारे कहाँ से निकलती है हवा? कंठ से, मतलब गले से। ठीक है, तो क ख का उच्चारण स्थान क्या हो गया? कंठ हो गया। अगला देखते हैं तालु। क्या है? तालु। तालु आप उच्चारण करके देखिए, तालु मतलब क्या होता है? कंठ, गला हो गया, तो तालु जो दांत के ऊपर में छोटा सा भाग, एक पतली सी लाइन है जिसमें कटी कटी से है, तो उसको क्या कहेंगे? तालु कहेंगे। अब च छ का उच्चारण करके देखिए, च छ ज झ और य, इसके उच्चारण हमारे कहाँ से होती है? तालु से होती है। ठीक है, तो उच्चारण स्थान च छ ज झ य का क्या है? तालु है। अगला देखेंगे मूर्धा। मूर्धा, तो मूर्धा में हमारा ट ट।
ठ, ड, ढ और अण। ट, ठ, ड, ढ, अण अगर हम उच्चारण करते हैं तो ये इसका उच्चारण स्थान क्या हो जाता है? मूर्धा। आप उच्चारण करके देखिए। मूर्धा उसे कहते हैं जो हमारे तालू मतलब दांत के ऊपर का ठीक ऊपर वाला भाग जो कि थोड़ा सा गहराई जैसा है और चिकनाहट है उसमें, तो उसे क्या कहेंगे? मूर्धा। तो ट, ठ, ड, ढ, अण का उच्चारण स्थान क्या है? मूर्धा है। अगला हम लोग है दांत। दांत त, थ, द, ध और न। इसका उच्चारण स्थान दांत से है। इसको हम लोग दंत न बोलते हैं। दंत न, जिससे आपको उच्चारण स्थान याद रखने में बहुत आसानी होगी। दंत न का दंत, दंत आ गया मतलब इस पूरे लाइन कहाँ से उच्चारण स्थान क्या है इसका? दंत मतलब दांत। अगला देखेंगे ओष्ठ या फिर ओठ। प, फ, ब, भ और म। इसका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? ओठ से है, मतलब ओष्ठ। ठीक है, तो ये हमारी हो गए स्पर्श व्यंजन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं। अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन हम लोग जानते हैं चार है, य, र, ल और व। ठीक है, ये क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ, अंतस्थ का अर्थ होता है अंतः मतलब मध्य में। तो इसका अंतस्थ का पूरा का पूरा अगर अर्थ देखें तो मध्य में स्थित होना, अंतः जोड़ स्थ, अंतस्थ। ठीक है, तो इसका अर्थ हो गया क्या कि मध्य में स्थित होना। जिन व्यंजन का उच्चारण करते समय जिह्वा मुख के विभिन्न भागों को पूरी तरह स्पर्श नहीं करती है, बल्कि मध्य की स्थिति से किसी न किसी तरह से वो निकलती है, वो मध्य से बीच बीच से निकल जाती है, जिसके कारण क्या कहा जाता है इसे? अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। तो अंतस्थ व्यंजन कितने हमारे? चार है, इसकी संख्या है चार। ऊष्म व्यंजन ये भी चार है, कौन कौन से? तो देखिए स, स स और ह। इसकी भी संख्या क्या है? चार है। ऊष्म, ऊष्म से ही जैसे हम लोग जाना जा रहा है कि इसका अर्थ होता है गरम। ऊष्म का अर्थ होता है गरम। मतलब क्या, जिन व्यंजन के उच्चारण के समय हमारे मुख के अंदर रगड़ाहट खाकर जो निकलती है हवा, मुख से जो हवा निकलती है वो रगड़ाहट, रगड़ खाता है कहीं ना कहीं मुख के अंदर में और रगड़ खाकर ही निकलती है, तो उसमें क्या उत्पन्न होती है? ऊष्मा। क्या उत्पन्न होती है? ऊष्मा। ऊष्मा का अर्थ होता है गर्मी। गर्मी उत्पन्न होती है जिसका उसे क्या कहता है? ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। आप खुद एक बार उच्चारण करके देखिए, श, स, स और ह। इस तरह से उच्चारण खाने करने पर आप देखिएगा कि क्या होता है कि इसमें से जब हम उच्चारण कर रहे हैं तो हमारे जिह्वा में क्या होती है, मुख के अंदर कहीं ना कहीं वायु रगड़ाता है और उसमें गर्मी उत्पन्न होती है, ठीक है। और एक चीज़ है, इसका जब उच्चारण करते हैं तो श्वास में भी क्या होती है, तेजी आ जाती है। क्या आ जाती है? तेजी आ जाती है। तो इस तरह से देखेंगे तो उसमें व्यंजन भी कितने हैं? चार हैं। हम लोग देख चुके हैं आगे जैसे कि, और आगे हम लोग देखेंगे संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन भी कितने हैं? चार है। कौन कौन से? अक्ष, त्र, ज्ञ और स्र। संयुक्त, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि संयुक्त का अर्थ होता है मिला हुआ। जब ये दोनों मिल गया तो इसको क्या बोलेंगे? संयुक्त होना। तो इस दो वर्ण जब आपस में मिलते हैं, दोनों वर्ण जब आपस में मिल जाएंगे और एक वर्ण बन जाएगा तो उसे कहेंगे संयुक्त वर्ण। मतलब कि दोनों ही क्या मिलेगा आपस में? व्यंजन, न कि स्वर मिलेगा। तो ध्यान रखेंगे संयुक्त व्यंजन में दोनों आपस में क्या होते हैं? व्यंजन ही होते हैं और दोनों व्यंजन मिलके एक तीसरा व्यंजन का नाम, तीसरा रूप धारण कर लेता है, तो उसे क्या कहेंगे? संयुक्त व्यंजन। जैसे अक्ष है तो हम जानते हैं आधा क जोड़ स मिलके क्या बनता है? अक्ष बनता है। त्र आधा त जोड़ र मिलके बनता है त्र। ज्ञ बनता है आधा ज और य, ज्ञ और स्र बनता है आधा स और र मिलके स्र बनेगा, ठीक है? तो ये इसकी भी संख्या कितनी है? चार है। कितनी है इसकी संख्या? चार है। एक है अन्य व्यंजन। अन्य व्यंजन में हम लोग देखेंगे क्या? ड इस तरह से नीचे बिंदी रहता है और ढ उसमें भी बिंदी रहती है। इसकी संख्या है दो। इसकी संख्या है दो। इस ये ड और ढ जो है मतलब क्या कि इसे कह सकते हैं कि इसे दूसरे नामों से भी पुकारा जाता है, जैसे हम लोग आगे पढ़े थे पीछे में उत्क्षिप्त व्यंजन। इसे क्या कहते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन। मतलब क्या कि जिन, जिनके उच्चारण में जीभ जो है पहले ऊपर उठता है और ऊपर उठकर मूर्धा को छूता है और फिर एक झटके के साथ क्या होता है वो फिर नीचे आ जाता है, तो उसे क्या कहेंगे? उत्क्षिप्त व्यंजन या फिर अन्य व्यंजन। ठीक, हिंदी में इसे विकसित वर्ण के नाम से या विकसित व्यंजन के नाम से भी जाना गया है। किस नाम से? विकसित वर्ण के नाम से। किस नाम से? विकसित, विकसित व्यंजन के नाम से जाना गया है। किसमें? हिंदी में। और एक चीज़, ये संस्कृत में नहीं आता है, ये बस हिंदी में ही आता है। तो ये थी आज की वीडियो। और अगर आप आगे और भी ज्ञान की प्राप्ति करना चाहते हैं विस्तार पूर्वक, और भी हिंदी को अच्छी तरह से जानना चाहते हैं और भी विस्तार से जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।